हमारे बच्चे कैसे हो यह हमारे उपर निर्भर करता है। जैसी स्थिती और वातावर्ण में हम उनका पालंग करते हैं। वह वैसा ही बनते हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन विचारों की, जो बच्चों के साथ साजा करने से उन्हें पूरे दिन सकारात्मक और प्रेरित रहने में मदद मिलेगी। तो सबसे पहले आप हर दिन का गरमजोशी भरी मुसकान के साथ स्वागत करें और आपके लिए नए विचार और ताक्तें लाने के लिए भगवान को धनेवाद दें। जब आप खुद पर विश्वास करते हैं, तो आप आधा काम पहले ही पूरा कर लेते हैं। याद रखिए हमेशा दूसरों के साथ वैसा ही विवहार करें जैसा आप चाहते हैं, कि वे आपके साथ करें। आपको हमेशा जामरों के प्रती दयालू रहना चाहिए। इतना समझ लीजिए आपका द्रिष्टिकोन ही ते करेगा कि आप किस दिशा में जाना चाहते हैं। हमेशा खुद को अपना प्रतिसपर्धी बनाई, कल से बेहतर बनने का प्रयास करें, निश्चित ही आपको जीवन का असली सार मिल जाएगा। आप जितना सोचते हैं, उससे कहीं अधिक चतुर, सासी और अधिक मजबूत हैं। बलकि अलग दिखने के लिए बने हैं। आपको आगे बढ़ने में मदद करते हैं। कुछ भी करने और बोलने से पहले हमेशा सोचें। याद रखिए, मदद मांगना कभी गलत नहीं होता। आपके सपने साकार होने का इंतजार कर रहे हैं। हर दिन अपना योगदान दें। जितना हो सके प्रकृती के लिए योगदान करें। जीवन की भाग दौर में हर दिन अपने आपसे प्यार करना मत भूलना। इतना समझ लीजिए जब जिन्दगी आपको नीमबू दे, तो थोड़ा नीमबू पानी बनाई, एक बड़ी सी मुसकान लाई और आगे बढ़े। इतना विश्वास दिलाते हैं, कि दिन के इन विचारों को अपने बच्चों के साथ साज़ा करने से उन्हें पूरे दिन सकारात्मक और प्रेरित रहने में मदद मिलेगी। जब मैं अपने पांच वर्षिय बच्चे के साथ बातचीत कर रही होती हूं तो मैं इन विचारों को बातचीत में शामिल करती हूं। यह आश्चरिजनक है कि वह उन्हें इतनी जल्दी कैसे समझ लेती है। इनसे मुझे और मेरी पती को पूरे दिन दिमाग साफ रखने और असफलताओं पर कम हतुत साहित महसूस करने में मदद मिली है। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।